नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। SUPERTET और लेखपाल के लिए दोपहर तीन बजे वाली टाइमिंग में हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस हिंदी और सामान्य ज्ञान करंट अफेयर के करा रहे हैं। तो इससे पहले सामान्य ज्ञान करंट अफेयर वाला सेट देखा था, साइड में बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे हमारा सेट नंबर थर्टीन के अंतर्गत हिंदी के जो है आपके पच्चीस प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। सबसे पहला प्रश्न है, यहाँ पर वो होगा उल्टे बास बरेली को इसका अर्थ क्या होता है? संगत कार्य करना, असंगत कार्य करना, कार्य करना या कार्य नहीं करना। देखिए उल्टे वर्ड से ही आपको समझ में आ रहा है कि कोई विपरीत काम करने की बात हो रही है, यानी कि तो संगत वाला तो ऑप्शन सबसे पहले ही आपका कट जाएगा। असंगत हो सकता है, केवल कार्य करना बिल्कुल नहीं होगा, कार्य नहीं करना भी हो सकता है। तो बी और डी में से साटिए, सोचिए कौन सा इनमें से सही होगा। तो उल्टे बास बरेली का मतलब होता है कोई विपरीत कार्य करने के संदर्भ में, तो कार्य नहीं करना ऑप्शन कट जाएगा, असंगत कार्य करना आपका आंसर यहाँ पर सही होगा। इसी को आप ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी काम का कोई औचित्य ना हो, उसे काम, उस काम को करना व्यर्थ होता है, तो यही आपका असंगत कार्य में आएगा। उल्टे बास बरेली को इसी को जो है हम कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, तद्भव शब्द किससे बना होता है? देशज, संकर, तत्सम या विदेशी। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। तो अगर तद्भव को आप अलग-अलग करेंगे तो कैसे होगा? तत् और भव अलग होगा। तत् जो है इस प्रकार से और भव जो है आपका इस प्रकार से। अब यहाँ पर अगर आप इसका अर्थ निकालेंगे तो तत् शब्द का अर्थ होता है उससे और भव शब्द का अर्थ होता है उत्पन्न हुआ, यानी कि तद्भव शब्द का अगर आप अर्थ निकालेंगे तो कोई अन्य प्राचीन शब्द से उत्पन्न हुआ शब्द जो है वो तद्भव कहलाता है। तो देशज, संकर, विदेशी और तत्सम में तत्सम आपका जो है यहाँ पर सी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। बाकी मैंने पहचानना आपको संस्कृत और हिंदी के अर्थ के आधार पर बताया ही है कि सम तत्सम में सा वर्ड होता है तो सा से संस्कृत वर्ड याद रखिएगा और तद्भव हिंदी। तीसरा देखते हैं, इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है आपको बताना है। हवाई जहाज, गाड़ी, घोड़ा, दधी। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। कौन सा इनमें से जो है वो तत्सम शब्द है? हवाई जहाज, गाड़ी, गाड़ी, घोड़ा और दधी में क्लियर आपको दिख रहा है कि दधी जो है ये आपका जो है वो एक संस्कृत शब्द है या तत्सम शब्द भी आप कह सकते हैं। तो ये आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। और जो दधी है इसका तद्भव रूप क्या होता है? तो आपका दही जो है वो इसका तद्भव रूप होता है। तो आपका ऑप्शन डी वाला यहाँ पर सही होगा। चौथा प्रश्न है, पॉकेट मार शब्द जो है इसमें समास कौन सा है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय या फिर द्वंद्व। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। पॉकेट मार शब्द में समास। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर तत्पुरुष समास जो है वो बी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा, पॉकेट मार शब्द में समास। इसका अगर आप इसमें जो विभक्ति होती है ना तत्पुरुष में, कर्ता ने कर्म को करण से, उस प्रकार से देखेंगे तो पॉकेट मार का आपका समास विग्रह क्या होगा? तो पॉकेट को मार, या पॉकेट को मारने वाला। तो वर्ड क्या आ रहा है, को आ रहा है, और उससे आप पहचान सकते हैं कि यहाँ पर जो आपका तत्पुरुष समास है उसके अंतर्गत जो कर्म तत्पुरुष है वो आपका यहाँ पर जो है वो सही होगा। जैसे होता है ना गगन चुंबी, तो गगन को चूमने वाला, तो वहां पर आपका कर्म तत्पुरुष हो जाता है। चिड़ी मार, चिड़िया को मारने वाला। ग्रहागत, ग्रह को आगत, इस प्रकार से आप बीती आप पर, तो यानी कि वहां पर सभी में तत्पुरुष समास होगा, बाकी उसके अंतर्गत उसके अकॉर्डिंग जो है वो बदल जाएगा। पांचवा प्रश्न देखते हैं कि कौन सा व्यंजन ता वर्ग का जो है वो नहीं है, आपको बताना है। ना, मा, दा या धा, बताइए उनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो ता वर्ग में क्या आता है, ता, था, दा, धा, ना, इस प्रकार से आता है। तो इनमें से क्या नहीं आ रहा है, तो आपको क्लियर समझ में आ रहा है माँ जो है वो इसमें नहीं आ रहा है, ता, था, दा, धा, ना ये सभी आ रहे हैं, तो बी वाला आपका ऑप्शन माँ जो है वो ता वर्ग में नहीं आता है। छठा प्रश्न में खाना खा चुका तब वह आया, या वाक्य किस प्रकार का है, सरल, संयुक्त, मिश्र या संक्षिप्त, बताइए कौन सा सही होगा। आप देखेंगे एक ना एक क्वेश्चन आपका इस प्रकार से वाक्य से पहचानने पर आधारित जो है वो पूछ ही लिया जाता है, तो एक बार इनको अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि यहाँ का जो पोर्शन है वो आपका अच्छे से जो है वो क्लियर हो जाए। तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन, तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका यहाँ पर मिश्र वाक्य सही होगा, क्योंकि मिश्र वाक्य में मैंने आपको बताया है कि एक प्रधान वाक्य होता है और एक आपका उपवाक्य होता है। अब यहाँ पर जो उपवाक्य होता है वो डिपेंड रहता है किस पर, आप कहेंगे जो प्रधान वाक्य होता है उस पर। तो प्रधान वाक्य यहाँ पर कौन सा है, तो ये आपका मैं खाना खा चुका, ये आपका प्रधान वाक्य है, और इस पर जो डिपेंड है वो कौन सा है, वो आपका है तब वह आया, तो ये क्या है, ये आपका उपवाक्य है। तो इस प्रकार से आपका जब देखने को मिलता है तो वो मिश्र वाक्य जो है उसमें आता है, तो आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा। सातवां प्रश्न, निम्नांकित शब्दों में संबंध बहुव्रीहि सामासिक शब्द कौन सा है, दशानन, लुप्त पद, प्राप्तोदक या फिर उपहृत पशु, बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। संबंध बहुब्रीहि आपसे जो है वो पूछा गया है, तो संबंध में आता क्या है, का, की, के, इस प्रकार से आता है जब हम विभक्ति की बात आ रही करते हैं, पर यहाँ पर बहुब्रीहि के संदर्भ में पूछा गया है। तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन लुप्त पद यहाँ पर जो है वो बी वाला ऑप्शन सही होगा। आठवां प्रश्न, एक अनार सौ बीमार, यह एक है मुहावरा, वाक्य, वाक्यांश या लोकोक्ति। इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपसे, लोकोक्ति या मुहावरा खुद छांटने, यानी उसका अर्थ ना पूछ करके ये पूछ लिया जाए कि ये है क्या, तो वही चीज यहाँ पर पूछी गई है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। एक अनार सौ बीमार, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि थोड़ी वस्तु है और उसके बहुत ज्यादा चाहने वाले हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर पर्सन है और बहुत ज्यादा उसके उस पर आश्रित लोग हैं। इस प्रकार से आप इसका या कह सकते हैं वस्तु कम है और मांग अधिक है, इस प्रकार से भी अर्थ इसका निकाल सकते हैं। तो ये आपका क्या होता है, तो ये आपका एक तो आंसर की बात करते हैं, लोकोक्ति यहाँ पर जो है वो सही होगा। लोकोक्ति और मुहावरा में एक डिफरेंस क्या मेन होता है, जो लोकोक्ति होती है ये अपने आप में एक पूर्ण वाक्य होती है और जो मुहावरा होता है वो वाक्य का अंश होता है। ये थोड़ा सा डिफरेंस अगर इससे समझेंगे तो आप इनमें से छांट सकते हैं। डी वाला यहाँ पर सही होगा, लोकोक्ति। अर्थ मैंने आपको इसका बता ही दिया। नौवां प्रश्न है, किसी वाक्य के अंश को हम निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? पद बंद कहेंगे, पद तल कहेंगे, पद रूप कहेंगे या पद त्राण कहेंगे? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। वाक्य के अंश को पूछा गया है, हम इनमें से जो है वो क्या कहते हैं। आंसर की बात करते हैं तो आपका पदबंध जो है वो कहलाता है। तो किसी वाक्य के अंश को हम क्या कहते हैं? पदबंध जो है वो कहते हैं। दसवां प्रश्न है, संस्कृत के मूल शब्द जो हिंदी भाषा में प्रचलित हैं वो क्या कहलाते हैं? हिंदी भाषा में प्रचलित हैं और क्या कहलाते हैं? संस्कृत के पर वो मूल शब्द हैं। सद्भव, विदेशी, तत्सम या देशज। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। तो है वो संस्कृत के, परंतु प्रचलित कहीं भी हो, पूछा वो पर्टिकुलर संस्कृत के जा रहा है। तो संस्कृत में सा वर्ड से मैंने क्या कहा, तत्सम और तद्भव में कंफ्यूज नहीं होगा, सा तत्सम में आ रहा है तो तत्सम शब्द जो है संस्कृत के मूल शब्द यही हो जाएंगे जो कि हिंदी भाषा में जो है वो प्रचलित हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, माँ बालक को दूध पिलाती है, इस वाक्य में कौन सी जो है वो क्रिया है? संयुक्त क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया या अकर्मक क्रिया? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। साथ ही साथ लाइक भी वीडियो को अवश्य करते रहिएगा, शेयर भी अवश्य करते रहिएगा और लाइव टाइमिंग जो प्रश्न हम ये प्रैक्टिस कर रहे हैं इनकी दोपहर के 3 बजे की है और शाम के 8 बजे वाली टाइमिंग में SUPERTET के लिए हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं और साथ में टॉपिक वाइज जो वीडियो है उसको भी जो है हम उसमें क्लियर कर रहे हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो यहाँ पर आपसे जो पूछा गया है आंसर की इसमें से बात करते हैं कौन सा सही होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो दो क्रिया हो रही हैं, एक तो आपका यहाँ पर क्रिया नहीं करके दो कर्म कह सकते हैं। एक तो आपका यहाँ पर हो जाएगा बालक, एक ये कर्म है और ये दूध, तो ये दो कर्म होने के कारण द्विकर्मक क्रिया यहाँ पर जो है ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। दो कर्म है, इस आधार पर आप इसे जो है वो अलग करेंगे। बारहवां प्रश्न आपका है कि एक विधेय जो है वो होती है साधारण वाक्य में, मिश्रित वाक्य में, संयुक्त वाक्य में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एक विधेय जो है इनमें से किसमें जो है वो होता है? साधारण, मिश्रित, संयुक्त या फिर इनमें से कोई नहीं। तो साधारण, मिश्रित, संयुक्त या इनमें से कोई नहीं में आंसर की बात करते हैं तो सरल वाक्य आप कह लीजिए या साधारण वाक्य कह लीजिए, पहला वाला ही ऑप्शन सही होगा। साधारण वाक्य जो है इसमें आपका एक विधेय जो है वो होता है, इसी को हम सरल वाक्य, साधारण वाक्य कहते हैं। जैसे मुकेश पढ़ता है, ये आपका हो गया। संयुक्त वाक्य क्या होता है, जिनमें दो या दो से अधिक जो सरल वाक्य होते हैं वो समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, उन्हें हम संयुक्त वाक्य में रखते हैं। जैसे वो सुबह गया और शाम को जो है वो लौट आया।
और जो मिश्रित वाक्य होता है जिनमें एक मुख्य होता है या प्रधान वाक्य होता है और अन्य जो है वो आश्रित उपवाक्य होते हैं। अभी हमने ऊपर एक प्रश्न भी देखा था, तो वो आपका मिश्रित या मिश्र वाक्य में जो है वो आता है। आंसर यहाँ साधारण वाक्य सही हो जाएगा। तेरह प्रश्न है, विद्यालय में कौन सी संधि है? व्यंजन, विसर्ग या फिर दीर्घ स्वर संधि या फिर स्वर संधि, बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। यहाँ पर विसर्ग लगा भी दिया गया, वैसे विसर्ग तो केवल डायरेक्ट लिखा ही जाता है, तो कौन सा इनमें से सही हो गया? तो विद्या संधि का अगर आप अलग करेंगे तो विद्या धन आलय, तो आ और आ मिलकर बड़ा आ बना रहा है, तो आपका दीर्घ स्वर संधि आपका सही हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन। फोर्टीन प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द यहाँ पर सही है? द्वंद्व चार प्रकार से लिखा हुआ है, बताइए कौन सा सही होगा। देखिए द, द, ये जो बी वाला ऑप्शन है ये तो बिल्कुल नहीं होगा। ए वाला ऑप्शन है द्वंद्व, आप कंफ्यूज हो सकते हैं, सी वाले से भी हो सकते हैं और दोनों में भी लगता है, तो इसमें भी हल्का फुल्का हो सकते हैं। तो ए, सी और डी में से छाटिए, बताइए कौन सा यहाँ पर सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो इन तीनों में से आंसर की बात करते हैं तो डी वाला जो द्वंद्व लिखा हुआ है जिसमें दोनों में इस प्रकार से मात्रा लगी, ये वाला जो है आपका सही होगा। कहीं कहीं आप देखेंगे नेट पे आपको ये वाला भी देखने को मिल जाता है, क्योंकि वो टाइपिंग में जो है वो अपने आप से चीज फॉन्ट जो है वो बदल जाते हैं, तो डी वाला यहाँ पर सही होगा। दोनों में इस प्रकार से मात्रा लगती है। अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको याद रखिएगा। अगर वर्तनी में आया तो काफी लोग इसको गलती कर सकते हैं। पंद्रह प्रश्न आपका, कोप शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? आवितत, कृतांत, अमरस, मृषा, बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। कोप शब्द जो है उसका पर्यायवाची आपसे जो है यहाँ पर पूछा गया है। आंसर की बात करते हैं तो कोप के पर्यायवाची में अमरस भी आता है, आपका कोह भी आता है, प्रतिघात आता है, क्रोध आता है, रोष आता है, मतलब क्रोध के संदर्भ में बेसिकली यूज होता है, तो उसी का जो समानार्थी है या पर्यायवाची है वो सी वाला ऑप्शन अमरस जो है वो सही होगा। कोप कहते हैं, वर्ड आपने सुना भी होगा, जैसे प्रकोप वर्ड इसी से बना हुआ है। जब कोई भयंकर जो महामारी आ जाती है या इस टाइप की कोई बहुत बड़ी मात्रा में चीज देखने को मिलती है निगेटिव सेंस में, तब हम वर्ड यूज करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं आपका सोलह कि मैं अपना सिर खुजाता हूं, इस वाक्य में जो है वो कौन सी जो है वो क्रिया है? अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, अकर्मक सकर्मक दोनों है या अकर्मक सकर्मक दोनों ही नहीं है? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। मैं अपना सिर खुजाता हूं, इस वाक्य में कौन सी जो है वो क्रिया है? तो आंसर की बात करते हैं यहाँ चारों ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर सकर्मक क्रिया जो है वो सही होगा। यहाँ पर जो खुजाता वर्ड लिखा हुआ है ये आपका क्या है? खुजाना जो है एक प्रकार की क्रिया है, तो ये जो है आपकी यहाँ पर क्रिया हो जाएगी और इसको करने में जो कर्म आपका लगेगा वो आपका सिर है, इसकी आवश्यकता पड़ रही है। तो जहां पर आपका कर्म हो जाता है वहां सकर्मक क्रिया हो जाती है, तो बस आपका ऑप्शन यहाँ पर बी वाला सही हो जाएगा। सत्रह प्रश्न है, भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? संयुक्त स्वर, दीर्घ स्वर, संधि स्वर, मूल स्वर। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा।
भिन्न भिन्न जो स्वर होते हैं उनके मेल से जो स्वर उत्पन्न होता है उसे जो है वो क्या कहते हैं। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला ही यानी कि संयुक्त स्वर जो है वो आपका सही हो जाएगा। जैसे आ और ई मिलकर ये आई ये करके आपका होता है ना, उससे भी क्वेश्चन काफी पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा किससे मिलकर बना होता है। अठारह प्रश्न है कि मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया में विशेषण जो है वो क्या है? गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक या सार्वनामिक? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। यहाँ पर इसको अंडरलाइन भी किया गया है, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें विशेषण जो है वो किस प्रकार का है। आंसर की बात करते हैं तो यहाँ पर विशेषता किस प्रकार की बताई जा रही है, तो आप कहेंगे मात्रा की बताई जा रही है। और कितनी मात्रा, तो आधा लीटर की मात्रा बताई जा रही है। तो ये गुण तो है नहीं आपका, संख्या तो है नहीं, परिमाण हम यूज करते हैं मात्रा के लिए, तो परिमाणवाचक आपका जो है सही होगा विशेषण, और सार्वनामिक भी आपका जो है यहाँ पर नहीं होगा। उन्नीस प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग जो है आपका नहीं है? दाल, मई, गर्दन, दर्द। बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। नहीं पूछा गया है, इस चीज का यहाँ पर ध्यान रखिएगा। कई बार मैंने आपको बताया है कि इसमें से सबसे अच्छा तरीका छांटने का क्या है, आप जो है वो इसमें एक वाक्य बना लीजिए तो उससे आपको समझ में आ जाता है। तो इन चारों में से अगर आंसर की बात करें जो कि स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, तो दर्द आपका सही होगा, क्योंकि दर्द जो है वो होता है, होती नहीं है। तो होता है से आप पहचान लेंगे कि स्त्रीलिंग नहीं है, ये आपका पुल्लिंग है। तो ये आपका डी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। बाकी आपके जो ऑप्शन उनसे भी आप बना सकते हैं, जैसे मई जो है वो आती है, आता नहीं है। मई का जो महीना है वो हम क्या कहते हैं, आती है। महीना वर्ड जोड़ देते हैं। वैसे केवल आपको मई के साथ बनाना है कि मई जो है वो आती है, जून, जुलाई, अगस्त जो सब मंथ होते हैं ना उसके संदर्भ में। अब जैसे दाल है तो पी जाती है, पिया नहीं जाता है, तो उस प्रकार से आप पहचान सकते हैं। बीस प्रश्न देखते हैं, तुम्हें क्या चाहिए, रेखांकित जो है उसका सर्वनाम शब्द यहाँ पर क्या होगा, क्या निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक या निश्चयवाचक। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। तुम्हें क्या चाहिए, रेखांकित जो है इसका सर्वनाम भेद जो है वो क्या होगा। तो क्या आपको क्लियर पता चल रहा है कि प्रश्नवाचक है, तो आपका यहाँ पर प्रश्नवाचक सर्वनाम जो है वो बी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। अगला आपका इक्कीस प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची जो है वो नहीं है। सूर्य हो गया, बादल हो गया, इस प्रकार के समुद्र हो गया, नदी हो गया, इस प्रकार के जो है आप देखेंगे बार बार रिपीट होते हैं, तो ये तो आपको रटे होने चाहिए। तो सूर्य के पर्यायवाची में सूरज, सूर्य, रवि, दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर, भास्कर, अंशुमान, अंशुमाली, ये सब जो है वो आ जाते हैं। परंतु यहाँ पर जो ऑप्शन नहीं होगा वो आपका यामिनी जो है वो नहीं होगा, जो कि सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। यामिनी किसका पर्यायवाची होता है, तो रात्रि का होता है।
रात्रि हो गया, रजनी हो गया, राका हो गया, निशा हो गया, इस प्रकार से। बाईस प्रश्न है आपका, मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? मनाह धन रथ, मन प्लस औरत, मनो प्लस रथ या मन प्लस रथ। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा? मनोरथ का संधि विच्छेद जो है इनमें से क्या होगा? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका मनोरथ का संधि विच्छेद होता है मनः धन रथ, तो आपका यहाँ पर पहला वाला ही ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, मनः धन रथ। और विसर्ग लगा हुआ है तो ये भी आप आसानी से पहचान सकते हैं कि संधि जो है आपकी यहाँ पर कौन सी होगी। अगला देखते हैं तेईस प्रश्न, नैसर्गिक का पर्यायवाची क्या होगा? सत्कृत होगा, चमत्कृत होगा, प्राकृतिक होगा या चतुर्दिक होगा? बताइए कि नैसर्गिक का पर्यायवाची शब्द जो है इनमें से जो है वो क्या होगा। तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो नैसर्गिक का जो पर्यायवाची होता है वो होता है प्राकृतिक, और आपका इसका कुदरती भी आप कह सकते हैं, स्वाभाविक भी कह सकते हैं। बाकी आपका ऑप्शन यहाँ पर प्राकृतिक जो है वो सही होगा। सेकंड लास्ट प्रश्न है चौबीस नंबर, इनमें से कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची जो है आपका नहीं है पूछा गया है। कटी, हस्त, पाणी, कर। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची जो है यहाँ पर नहीं है आपसे पूछा गया है। कटी, हस्त, पाणी, कर। आंसर की बात करते हैं तो आपका ए वाला ही ऑप्शन यहाँ पर कटी जो है वो सही होगा, जो कि हाथ का पर्यायवाची नहीं होता है, हस्त भी होता है, पाणी भी होता है और कर भी होता है। और कटी जो है ये किसका पर्यायवाची होता है तो कमर का होता है, और उसके और भी पर्यायवाची होते हैं वो भी आप याद रख सकते हैं। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। प्रश्न आपका है कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची जो है वो नहीं है आपसे पूछा गया है। प्रभाकर, विभाकर, दिनकर, दिनेश। तो बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर अवश्य जो है सभी लोग करते रहिएगा। तो कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची जो है वो नहीं है। और टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हों Balaji Study Adda सर्च करके भी टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, या आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके भी आप जुड़ सकते हैं। आंसर की बात करते हैं तो आंसर की बात करते हैं इन चारों में से सूर्य का जो पर्यायवाची नहीं है। अभी ऊपर हमने क्वेश्चन भी शायद इससे पहले देखा था, तो विभाकर आपका यहाँ पर जो है वो सही होगा। बाकी प्रभाकर, दिनकर, दिनेश ये सभी सूर्य के पर्यायवाची में जो है वो आते हैं। विभाकर जो है आपका अर्थ जो निकलता है वो होता है प्रकाश फैलाने वाला, तो पर्यायवाची में ना रख के उसके अर्थ के संदर्भ में सूर्य को हम जो है वो रख सकते हैं। तो सभी प्रश्न हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है जिसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके आपको बताना है कि स्वराज्य शब्द का जो प्रयोग है वो सर्वप्रथम किसने जो है वो किया। ए ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, बी ऑप्शन है लाला लाजपत राय, सी ऑप्शन है एस सी बोस और डी ऑप्शन है महात्मा गांधी। तो इन चारों में से कौन सा सही होगा अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दोपहर के तीन बजे और शाम के आठ बजे है, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।